नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्वों अब आपका किश्मत बदलने वाले हैं जे दोस्वों आपको बता दें कि आपके कुंडली में सिद्रों की बहुत शुबिस्ति बन रही है कुछ धन्योग और कुछ राजों का इशा निल्वान होगा जिससे कि आपको धन कमाने की फरबल मोके मिलने वाले हैं जिसका आपको कई शम्यों से इंतजार करते आ रहे हैं जिसका कई मेहनों शे इंतजार करते आ रहे थे जो भी मौके आपको मिलने वाले हैं इन मौके को आप कीशी के भी शाथ सेयर बिल्कुन ना करें क्योंकि ये आपके लिए अत्यन्त महत्पुन होंगी जो दोस्तों आज का ये वीडियो आप शबी के लिए बहुत इलाबकारी रहने वाली है शाथी आपको वीडियो में बता जाने वाली हर एक छोटी शिजावधान भी रखने के अवशकता होंगी क्योंकि दोस्तों यश में आपको दुश्मन भी प्रबल इस्तिती में होने वाले हैं अगर आप कोई भी बास उनसे शेयर करेंगे तो दोस्तों वे आपके आगे तो हंस देंगे और आप पर यकी नहीं करेंगे लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि वह अंदर ही अंदर आप पर भी कोई बड़ा कारी कर सकते हैं आपको नुक्षान पहुचाने के लिए कोई शड़े अंतर रच सकते हैं इसलिए दोस्तों आपको कौन से चिद्रों में शावधा रेने क्या उशकता होंगी कौन सी बड़ी उपलब दियश में आपको मिलने वाली है कि इनकी जद्रों में आपके धनलाब होने के बड़े परवल योग बन रहे हैं शाथी करों की ये स्थिति आपके घर के महौल में पारे उजिन में क्या क्या शुधार करने वाले हैं तो दोस्तों इन शबी की महत्मुन जानकारे आपको प्राप्त होने वाली है इसलिए वीडियो को बिल्कुल ही मिश्ना करें और सुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखें उश्रे पहले दोस्तों जोई वक्त वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्ष में शच्चे मन से जय माताद लिखेगा गुरुजी का और माता रानी का शीदाश्र बात प्राप करेगा तो दोस्तों जरूर लिखेगा और यदि आप चनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को प्रिश्ट कर ले शाद लिए बेल आइकन को प्रेश करके पॉल पर श्रेट कर ले तो आई दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों यश्टों में आप पूरे मनोयोग दोवारा घर के शविश अदर्श्यों की जरुरतें पूरी करने में शमय वतित करेंगे घर का वातारण खुश्टनुमा बना रहेगा दोस्तों आपके मस्तिश्क में नई नई योजनाई आएंगी और दोस्तों यश्टों यश्टों में उनकी शवलता भी आपको प्राप्त होंगी दोस्तों जो की घर के और वावशाय दोनों के जगा के लिए बहुत ती उचित शाविद होंगे इश्कु प्राण दोस्तों याश्मे आपके शागाने के लोकर बात करें तो दोस्तों याश्मे बहुत अधिक महनत था धकान की वज़शे कभी कभी श्वभाव में चुट चिरापन रहेगा जिनकी वज़शे बिना बात की गुश्वा आपको आशकता है दोस्तों याश्मे शंतान की उतिदियों को भी नजर अंदाज करना आपके लिए ठीक नहीं होगा कड़ी नजर रखी इश्कु प्राण दोस्तों याश्मे आपके लिए जिसे महोंगी दोस्तों आपको दोवरा काम में कोई बड़ी गलती याश्मे हो सकती है दोस्तों जिनक बीशवर्ठी के दोवरा पेश्य समय कोई बहुत तजरूरी है। कभी-कभी आपके अतेदिक रोग-टोग की वज़शे घर के शर्दे से परिशान हो सकते हैं। दोस्तों, कोई भी निले लेने से पहले एक बार पुनर विचार करना आपके लिए अतियाउश्व होगा। इसको प्राहन दोस्तों, याश्व में आपके कीशी काम के लिए घर के बुज़गर दोवारा भिरोध क्या जा सकता है, जिसकी वज़शे आपकी नराज़ी बढ़ेगी। फिलाल दोस्तों, पेशे का निवेश करना आपके लिए योगर रहेगा। शाथी दोस्तों, तो पर के बाद कोई चिंता जनक इस्तिती उत्पन हो शकती है। उतने की भी आशनका बन रही है। दोस्तों, किशी भी चीज को पाने क्या जीद यश्मी आपको नहीं रखना चाहिए। दोस्तों, यश्मी आपको थोड़ी तकलिप शेवी गुजरना पड़ेगा। पस्तिती में बदलाव यश्मी आपको देखने को मिलेंगे। इसको प्रांदोस्तों यश्मी आप अधिक से अधिक समय परिजनों के शाथ वहितित करने का प्रयाश करेंगे। दोस्तों, नेतरुत करने की आपकी शमता बहुत कार्य को सुचारू रूप से पूरे भी करेंगे। प्रांदोस्तों यश्मी खर्चे के दिखता भी रहेगी जिनकी वजश्य कुछ तनाव रह सकता है। किसी भी बाद बाद की स्तिती में शांत रहने में ही आपका बलाई होगा। दोस्तों, अपने रुजमर्रा की जिंद्गी से थोड़ा बिरेक लेकर मेतर परिवार के शाथ या फिर अपके करेबी लोगों के शाथ थोड़ा वक्त पिताना होगा। जिनकी वज़शे आपको नई उर्जा प्राप्त होंगी। दोस्तों, यहशो में आपके वह वोब शाथ के शाथ के शीतर में बहतरी के लिए आपको अथक परियास करने होगे। और दोस्तों आपको अपने इन पर्याशों का उचित लाप यहश में प्राप्त होगा। दोस्तों आपको बता दें कि वह शाय में कड़ी मेहनत के आफशकता होगी। अपना शमय शमय नश्ट ना करें यह आपके लिए उचित होगी। दोस्तों परिवार की देखरेक में आपका पुर्ण स्योग रहेगा। पती बतने के आपसी शम्मन भी यह शमय मादूर रहेंगे। दोस्तों पराण दोस्तों यह शमय आपके लव लाइप के लिए समय होगे। दोस्तों यह शमय पारिवार क्वातावरन खुष्ट मा रहेगा। तदा प्रेम शमन भी यह शमय मार्या दित रहेंगे। इसको पराण दोस्तों यह शमय अगर आपके श्वास्त को लोकर बात करें। तो दोस्तों अत्यदिक मेहनत की वज़शे ठकान और कमजोरी महसुद होगी। दोस्तों यह शमय अपने खान पान के प्रती लापरवाही ना बरतें। तथा उचित आराम भी लें। यह आपके लिए बैतर होगे। इसको पराण दोस्तों यह शमय आपके श्वास्त के लिए जो समय होगे। दोस्तों शारिक रूप से कुछ कैम जोरी महसुद हो सकती है। काम के अधिक्ता के वज़शे तनाव भी आपके उपर हावी रहेगा। इसको प्राण दोस्तों यह शमय आपको बता दें। आपके श्वास्त के लिए जो समय होगे। दोस्तों यह शमय खां से जो खाम और बुखार के समस्या भी रहेगी। यह शमय स्वास्त के परती बहुत अधिक शावधानी बरतने की आवश्चता होंगी। कुछार के वी अवश्चता होंगी।